नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों देखिए, ये हमारे पास एक न्यू एलईडी Bulb जो है ये repair होने आया है। इसका सर्किट बिल्कुल अलग है देखिए। और यहाँ पर क्या है कि हमारे जो सर्किट इस टाइप के आते थे, जैसे कि देखिए इसके अंदर लगा हुआ है, तो इसके अंदर जो MOV है वो इस तरीके से थी। ये देखिए सर्किट में यहाँ लगी हुई है, ये देखिए ये MOV है और ये फ्यूज है, लेकिन यहाँ पर MOV जो है इस टाइप का आ गया है। देखिए इसके अंदर यहाँ पर देखिए MOV लिखा हुआ है और ये MOV कुछ इस टाइप का है। देखिए जैसे हमारा सेल टाइप में होता है, तो ये इस टाइप का MOV लगा हुआ है। यहाँ पर हमारा ब्रिज लगा हुआ है और ये लाइन लिखा हुआ है, ये जो हमारा डायरेक्ट एसी से चल रहा है। तो देखिए इस एलईडी के अंदर वैसे दिक्कत है कि ये जो एलईडी है ये ख़राब है। यहाँ पर देखिए मैं आपको जला के भी दिखाता हूँ, एलईडी हमारा पूरा जल रहा है। ये देखिए यहाँ पर मैं इसको शॉर्ट करता हूँ, ये देखिए एलईडी हमारा देखिए चालू है। और लेकिन इसके अंदर यहाँ ये क्या दिक्कत है कि ये वाला एलईडी अगर हम इसको शॉर्ट कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए बाकी एलईडी एलईडी भी देखिए धीरे धीरे ब्लैक हो रही है। अगर हम इसको शॉर्ट कर देंगे तो एक दो महीने बाद ये एलईडी एक एक करके ख़राब हो जाएगी। तो हम इसका क्या करेंगे, पूरा सर्किट निकाल के और इसके अंदर ये न्यू ड्राइवर लगाएंगे, क्योंकि इसके अंदर कोई भी ड्राइवर नहीं है लगा हुआ। और ये वाला जो है इसके अंदर mcpcb लगाएंगे 9 वाट का। तो यहाँ पर देखिए ये जो सर्किट पूरा बना हुआ है, सर्किट तो हमारा देखने में सही लग रहा है। अगर ये सर्किट हमारा प्रॉपर काम कर गया तो हम ये वाली एलईडी को हटा के वो वाला mcpcb इसके अंदर इंस्टॉल कर देंगे। तो यहाँ पर मैं इसको repair करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम देखिए यहाँ पर खोलने में क्या हुआ, ये बॉडी टूट गई है, तो बॉडी इसकी हम चेंज करेंगे। तो देखिए अब मैं बॉडी जो है एक जो हमारे पे ख़राब led bulb है इसमें से निकाल लेते हैं। देखिए ये बॉडी हमने निकाल ली और ये देखिए अब क्या है, आजकल नए Bulb में बॉडी हल्की आ रही है तो इसलिए टूट जाती है। तो यहाँ पर देखिए पहले mcpcb के निशान लगा लेंगे और यहाँ पर देखिए सुराख कर लेंगे, क्योंकि ये जो mcpcb है हमें इसी वाले हीटसिंक पे कसना पड़ेगा, क्योंकि अब ये वाला जो एलईडी है ख़राब है तो इसी के ऊपर हम लगा के इसको हीटसिंक की तरह यूज कर लेंगे। अब यहाँ पर ये कंपाउंड लगा देते हैं जिससे कि जो हीटिंग है वो कम हो एलईडी के अंदर, और स्क्रू से इसको कस देंगे। ये मैंने वीडियो को थोड़ा कट कर रखा है आपको जल्दी वीडियो को छोटा बनाने के लिए। अब यहाँ पर ये जो ड्राइवर है, देखिए इस ड्राइवर को जो उस वाले एलईडी के अंदर जो हमारे वायर लगे हुए थे एसी के, इसके अंदर फ्यूज रेजिस्टेंस पहले से ही लगा हुआ है, तो यहाँ पर हम इस ड्राइवर में सोल्डिंग कर लेंगे एसी लाइन पे। ये देखिए सोल्डिंग हो जाएगा और सोल्डिंग होने से जो है फिर आप ड्राइवर को अंदर ही आराम से हम सेट कर देंगे इसी के अंदर। तो सोल्डिंग अच्छी तरीके से कर लेंगे और देखिए ड्राइवर को सेट कर देंगे। ये देखिए तो ड्राइवर जब सेट हो जाएगा, अब हम इसके अंदर जो है अपनी एलईडी जो हमने कसी है उसको अब इसको फिक्स कर देंगे।
तो अब ये जो हमारी ख़राब वाली एलईडी थी, ये हीट सिंक का काम करेगी। और देखिए नौ वाट की एलईडी इस पर लगा दी हमने। अब इस पर सोल्डिंग करके और नेगेटिव और पॉजिटिव जो है उसी तरीके से हम लगा देंगे। तो देखिए नेगेटिव और पॉजिटिव जब हमारा लग जाएगा, फिर हम मैं इसकी आपको जो है टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। तो इस तरीके से अगर एलईडी के अंदर दोनों भी चीज़ ख़राब हो जाती है तो हम फिर भी उसे repair कर सकते हैं ड्राइवर और एलईडी को लगा के। क्योंकि देखिए आजकल जो एलईडी आ रही है उनमें ड्राइवर है ही नहीं, mcpcb के अंदर ही सारा सामान लगा हुआ है, तो वो जल्दी से repair नहीं हो पाता और उनका सर्किट भी अलग बनाया गया है। ये देखिए अब ये हमारा led bulb बढ़िया चल रहा है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना।